Hello and welcome everyone. आज हम डिस्कस करेंगे Fundamentals_of_plant_pathology के नेक्स्ट टॉपिक के बारे में, जो कि है Diseases and Symptoms caused by Abiotic factors या Abiotic एजेंट्स। हमने प्रीवियस लेक्चर में डिस्कस किया था सिम्टम्स जो कि बायोटिक एजेंट्स के द्वारा कोज किए जाते हैं और बायोटिक एजेंट्स के द्वारा कोज की जाने वाली इंपॉर्टेंट डिजीजेस के बारे में। आज हम डिस्कस करेंगे Abiotic एजेंट्स के द्वारा जो डिजीजेस कोज की जाती हैं और जो सिम्टम्स शो किए जाते हैं। Abiotic एजेंट्स का मतलब है, जैसा नेम इंडिकेट कर रहा है, ए मतलब एब्सेंट, बायो मतलब लाइफ, यानी कि ऐसे ऑर्गेनिज्म जिनका लिविंग थिंग्स से कोई रिलेशन नहीं है, नॉन लिविंग थिंग्स जो हैं उनको हम कंसिडर करेंगे Abiotic एजेंट्स में। इन्हें हम नॉन पैरासिटिक एजेंट्स के नाम से भी जानते हैं। अब जैसे ये एबायोटिक कंडीशंस या Abiotic एजेंट्स क्या-क्या हो सकते हैं। एडवर्स वेदर कंडीशन हो सकती हैं, बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होना, बहुत कम टेम्परेचर होना, सॉइल मॉइस्चर की अधिकता के कारण कोई बीमारी होना या फिर उसकी कमी के कारण कोई बीमारी होना, लाइट की बहुत ज़्यादा मात्रा में होना लाइट और कम, ऑक्सीजन की कमी होना, एयर पोल्यूशन होना, पेस्टिसाइड्स का रेजिडुअल इफेक्ट क्रॉप्स के ऊपर देखने को मिलना, ये सारे जो फैक्टर्स हैं इन्हें हम बोलते हैं Abiotic फैक्टर्स या Abiotic एजेंट्स। कभी-कभी बहुत सारे मिनरल्स की एक्सेस और डेफिशिएंसी के कारण भी बहुत सारे डिजीजेस कोज की जाती हैं, जिसमें कि आपने एक बहुत पॉपुलर नाम सुना होगा, खेरा डिजीज़ ऑफ राइस। धान में खेरा जो डिजीज़ होती है वो जिंक की डेफिशिएंसी से होती है, तो हम बोल सकते हैं कि ये एक डिसऑर्डर है। ऐसी डिजीजेज जो कि Abiotic एजेंट के द्वारा कोज की जाती हैं उन्हें हम डिसऑर्डर टर्म देते हैं, ना कि डिजीज़। डिजीज़ हम पर्टिकुलरली बायोटिक फैक्टर्स के द्वारा होने वाली अबनॉर्मलिटीज़ को बोलते हैं डिजीज़, जबकि Abiotic एजेंट्स के द्वारा अगर कोई सिम्टम्स शो हो रहे हैं तो उसे हम बोलते हैं डिसऑर्डर। तो ये डिफरेंस है डिसऑर्डर और डिजीज़ में। ये भी कभी-कभी पूछ लिया जाता है, एक्सप्लेन और define the term disorder and disease. अब हम वन बाय वन करके सारे Abiotic एजेंट्स की स्टडी करेंगे। फर्स्ट आता है एडवर्स वेदर कंडीशन। सबसे पहला है टेम्परेचर एक्सट्रीम। जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो क्या होगा, जो लीफ है वो स्कॉर्चिंग सिम्टम्स देती है, यानी कि जले हुए से। ऑब्वियस सी बात है कि जब हाई टेम्परेचर होता है तो पत्तियाँ जो हैं वो जले हुए से सिम्टम्स देती हैं और बहुत मुरझा जाती हैं। इसके अलावा lack and excess of soil moisture, soil moisture जो है वो अगर कम होगा तो प्लांट में विल्टिंग हो जाएगी, यानी कि पौधा सूखने लग जाएगा। लेक और एक्सेस ऑफ लाइट, अगर लाइट की कमी होगी तो इटियोलेशन हो जाएगा। और इटियोलेशन का क्या मतलब होता है, लाइट की एब्सेंस के कारण या लाइट की कमी के कारण पौधों का पीला पड़ जाना की प्रोसेस को हम इटियोलेशन बोलते हैं। तो लैक ऑफ लाइट की वजह से इटियोलेशन हो जाता है। नेक्स्ट है लैक ऑफ ऑक्सीजन। ये बहुत इंपॉर्टेंट एग्जाम्पल है कि ऑक्सीजन की कमी से पोटैटो में ब्लैक हार्ट नामक डिसऑर्डर हो जाता है। बहुत बार कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि ब्लैक हार्ट ऑफ पोटैटो जो है वो किसके द्वारा कोज किया जाता है या उसका, उसके लिए कौन सा फैक्टर रेस्पॉन्सिबल है, तो ऑक्सीजन की कमी के कारण ब्लैक हार्ट ऑफ पोटैटो जो है वो होता है। नेक्स्ट है air pollution. Another important example, black tip of mango जो डिजीज़ है वो एयर पोल्यूशन के कारण होती है, क्योंकि ईंट के जो भट्टे हैं जिन्हें ब्रिकलिन्स बोला जाता है, अगर उसके आसपास मैंगो का कोई ओचार्ड होगा तो ब्रिकलिन से निकलने वाली हार्मफुल गैसेस एसओ टू और एसओ टू जैसी हार्मफुल गैसेस जो हैं उनके द्वारा black tip of mango disorder cause किया जाता है। तो ये बहुत सारे कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स में क्वेश्चन पूछा जाता है कि black tip of mango is caused by या is due to, तो due to air pollution. Next आते हैं adverse properties of the growing medium soil. Soil की कुछ एडवर्स प्रॉपर्टीज़ के कारण भी डिसऑर्डर्स देखने को मिलते हैं प्लांट्स में, जैसे कि पीएच का कम या ज़्यादा हो जाना। होगा क्या कि पीएच के कम या ज़्यादा होने पर बहुत सारे डिफरेंट जो मिनरल्स हैं उनकी अवेलेबिलिटी भी कभी टॉक्सिसिटी में बदल जाती है और कभी कम या अधिक पीएच पर उनकी अवेलेबिलिटी में चेंजेस आ जाते हैं। दूसरे आते हैं मिनरल की डेफिशिएंसी या टॉक्सिसिटी, जैसे कि आयरन की टॉक्सिसिटी हो जाती है राइस में अगर ज़्यादा आयरन होगा तो, तो बहुत सारे मिनरल्स की टॉक्सिसिटी हो जाती है, डेफिशिएंसी हो जाती है, उसके कारण भी कई प्रकार के डिसऑर्डर्स जो हैं वो प्लांट्स में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट आता है केमिकल एंड मैकेनिकल इंजरीज। जैसे बहुत सारे पेस्टिसाइड्स हैं उनका अगर हम सोइल में एप्लीकेशन करते हैं तो उनके रेजिडुअल इफेक्ट जो हैं वो हमें नेक्स्ट सीजन के क्रॉप में देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट आते हैं कुछ फिजियोलॉजिकल एंड जेनेटिक डिसऑर्डर्स भी होते हैं। अब हम बात करेंगे एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस की। एक्सट्रीम वेदर कंडीशंस के कारण प्लांट में इंजरी हो सकती है और प्लांट में इंजरी बेसिकली दो टाइप की होती है, cold injury and heat injury. Cold injury में क्या होगा, जब तापमान बहुत कम होगा तो प्लांट के जो सेंसिटिव ऑर्गन्स हैं जैसे बर्ड्स, फ्लावर्स, यंग फ्रूट्स, उन वो मर जाएंगे। इसके अलावा अगर हम हीट इंजरी की बात करें तो जब बहुत ज़्यादा टेम्परेचर होगा तो प्लांट टिश्यूज़ डैमेज होने लग जाते हैं। नेक्स्ट हम बात करें हाई या लो सॉइल मॉइस्चर की, तो अगर बहुत ज़्यादा एक्सेसिव वाटरिंग होगी, प्रॉपर ड्रेनेज का सिस्टम नहीं होगा तो प्लांट्स जो हैं उनको ऑक्सीजन नहीं मिल पाएगी, उनको एयर नहीं मिल पाएगा।
तो इससे क्या होगा कि प्लांट जो है वो विल्टिंग सिम्टम शो करेंगे और उनकी डेथ हो सकती है। नेक्स्ट आता है हाई या low intensity light. Basically high light intensity से प्लांट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम देखने को नहीं मिलती है। यहाँ पर डिफरेंस है हाई और लो लाइट इंटेंसिटी बोलने में और हाई और लो टेम्परेचर बोलने में। अगर टेम्परेचर बहुत ज़्यादा होगा तो प्लांट्स में स्कॉर्चिंग सिम्टम्स देखने को मिलेंगे, लेकिन अगर हाई लाइट इंटेंसिटी है तो उससे प्लांट्स को बहुत ज़्यादा प्रॉब्लम्स देखने को नहीं मिलती हैं। लेकिन अगर लाइट इंटेंसिटी कम हुई तो प्लांट्स में ईटियोलेशन देखने को मिलता है, जैसा कि हमने पहले डिस्कस किया था। ईटियोलेशन का मतलब होता है कि टिश्यूज जो है वो येलो होने लग जाते हैं। नेक्स्ट आता है लैक ऑफ ऑक्सीजन। प्रीवियस में हमने डिस्कस किया था कि ऑक्सीजन की कमी के कारण पोटैटो में ब्लैक हार्ट डिजीज डिसऑर्डर जो है वो होता है। होगा क्या, जब बहुत लो ऑक्सीजन कंडीशंस होंगी तो ये बेसिकली हाई सोइल मॉइस्चर से रिलेटेड होंगे, क्योंकि आपने पढ़ा होगा सोइल साइंस में कि सोइल में 25% वाटर एंड 25% एयर स्पेसेस होते हैं। तो जब हाई सोइल मॉइस्चर होगा तो वो 25% पोर स्पेसेस जिसमें एयर होनी चाहिए थी वो भी मॉइस्चर के द्वारा कवर कर लिए जाते हैं। तो उस सिचुएशन में एयर या ऑक्सीजन की डेफिशिएंसी देखने को मिलती है और प्लांट्स में कुछ अबनॉर्मलिटीज़ देखने को मिलती है, जैसे पोटैटो में ब्लैक हार्ट डिजीज़ हो जाती है, जिसमें कि बहुत सारे पिगमेंट्स जो हैं वो ट्यूबर्स और टिश्यूज़ के आसपास स्प्रेड करने लगते हैं और उनको ब्लैक बना देते हैं। नेक्स्ट आता है एयर पोल्यूशन। एयर पोल्यूशन कुछ केमिकल्स जैसे कि ozone, SO2 and NO2, जो कि बहुत सारी फैक्ट्रीज, पावर प्लांट्स और ऑटोमोबाइल से एग्जिस्ट होती हैं, इनके द्वारा बहुत सारे डिसऑर्डर या एबनॉर्मलिटीज़ प्लांट्स में देखने को मिलती हैं। देखा जाए तो ये जो केमिकल्स हैं ये एटमॉस्फेयर में अक्यूमुलेट हो जाते हैं और फिर प्लांट्स को डैमेज कोज करते हैं। अगर ओजोन के डैमेज की बात की जाए तो ओजोन के डैमेज के सिम्टम्स होंगे क्लोरोसिस हो जाता है और लीव्स के ऊपर स्पॉट्स बनने लग जाते हैं। इसके अलावा कुछ एयर पॉल्यूटेंट्स हैं जो कि एसिड रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल होते हैं। SO2 और NO2 ऐसी गैसेस हैं जो कि एसिड रेन के लिए रिस्पॉन्सिबल होती हैं और जब एसिड रेन होगी तो वहाँ की वेजिटेशन को बहुत ज़्यादा अफेक्ट करेगी। नेक्स्ट आती है पीएच। पीएच जो स्केल है उसमें बेसिकली ज़ीरो टू फोर्टीन जो है रेंज होती है, जिसे एस पी सोरेनसन नाम के साइंटिस्ट के द्वारा दी गई थी। इसमें वन टू टेन जो है वो basically acidic, neutral and alkaline इसमें सारी कंसिडर होती हैं। Plants basically four to eight pH पर ग्रो किए जाते हैं। जब पीएच लो होगी यानी कि लगभग 5.5 तक तो मैग्नीज, 4.2 पर एल्यूमिनियम और हाई पीएच 8 से ज़्यादा पीएच होने पर कॉपर, आयरन और मैग्नीज जो है वो टॉक्सिसिटी कोज करते हैं प्लांट्स में।
नेक्स्ट आते हैं न्यूट्रिशनल एबनॉर्मलिटीज़। बहुत सारे न्यूट्रिशंस की एबनॉर्मलिटी के कारण डिस्कलरेशन हो जाता है प्लांट्स में, जिसमें येलोइंग और क्लोरोसिस शामिल है। ये जो अबनॉर्मलिटी है ये दो टाइप की हो सकती है, न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसीज के कारण और मिनरल की टॉक्सिसिटी के कारण। न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी से अलग-अलग डिजीजेस या डिसऑर्डर्स हो सकते हैं। प्लांट को अपनी लाइफ साइकिल को कंप्लीट करने के लिए बेसिकली 17 एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की रिक्वायरमेंट होती है। इनमें से किसी भी न्यूट्रिएंट की कमी या अधिकता से डेफिशिएंसी और अधिकता से टॉक्सिसिटी हो सकती है। तो इसीलिए फार्मर को चाहिए कि उसको एडिक्वेट क्वांटिटी में इन एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स का एप्लीकेशन करना चाहिए, सोइल टेस्टिंग करवाकर इनकी प्रॉपर कंसंट्रेशन का पता लगाना चाहिए। डिफरेंट जो एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स हैं उनके पर्टिकुलर किसी भी एसेंशियल न्यूट्रिएंट की डेफिशिएंसी या टॉक्सिसिटी से कौन सी डिजीज़ कोज होती है उसके लिए हम एक सेपरेट वीडियो में डिस्कशन करेंगे, जबकि सारे एसेंशियल न्यूट्रिएंट्स की का मेजर फंक्शन क्या है उसके बारे में हम प्रीवियस वीडियोस में डिस्कस कर चुके हैं। नेक्स्ट आता है पेस्टिसाइड एक्सपोजर। पेस्टिसाइड्स के एक्सपोजर के कारण भी प्लांट्स में बहुत सारे अबनॉर्मलिटीज़ देखने को मिलती हैं। बहुत सारे पेस्टिसाइड जिनको इम्प्रॉपरली अगर यूज़ किया गया तो ये प्लांट्स को डैमेज कोज करते हैं। मोस्ट ऑफ द जो केमिकल इंजरीज होती हैं प्लांट्स में वो हर्बिसाइड्स के स्प्रे के कारण या फिर हर्बिसाइड्स के सोइल में रेजिड्यूज बचे रह जाने के कारण देखने को मिलती हैं। अगर हम पेस्टिसाइड टॉक्सिसिटी की बात करें तो सबसे ज़्यादा टू फोर डी डैमेज करता है बीन्स को, टमाटोज़ को। आपको ये बहुत इंपॉर्टेंट लाइन है ध्यान में रखनी है कि टू फोर डी जो है उससे बीन्स एंड टोमेटोज़ में पेस्टिसाइड टॉक्सिसिटी देखने को मिलती है। इसके अलावा ग्लाइफोस जो है वो फ्रूट ट्रीज़ को डैमेज करता है। यहाँ पर इस इमेज के थ्रू आप समझ सकते हैं ये कॉमन सिम्टम है हर्बिसाइड का एक्सपोजर का, जिसमें कि दो सिम्टम्स मेजरली कंसिडर किए जाते हैं, कर्लिंग एंड कपिंग। अगर हर्बिसाइड का एक्सपोजर होगा प्लांट में या सोइल में उसके रेजिड्यूज इफेक्ट के कारण प्लांट में कुछ इफेक्ट आएगा तो उसके दो मेजर सिम्टम्स हैं, कर्लिंग एंड कपिंग हो जाती है। ये प्लांट जो है वो टू फोर डी हर्बिसाइड के एक्सपोजर को शो करता है।